आठ साल लिव-िन रिलेशन्शिप में रहने के बाद भी इस आक्ट्रस को लगता है शादी से डर फिलहाल नहीं चाहती हैं मैरेड लाइफ का स्टाम शादी को लेकर अपनी मम्मी का बताया रियाक्शन लोगडाउन में कई सिलेब्स ने शादी रचाई लेकिन प्रतिग्या टू अक्ट्रेस आलिका शेक के दमाग में फिलहाल शादी को लेकर कोई खयाल नहीं है आपको बता दे कि आलिका आठ सालों से लिव-िन रिलेशन्शिप में है लेकिन वो शादी करने के लिए फिलहाल रेडी नहीं है इटाइम्स को दिये गए इंटर्व्यू में अक्ट्रेस ने कहा जब मैं और रोहिन पहली बार मिले तब मैं किसी और को डेट कर रही थी लेकिन चीजे वाक आउट नहीं कर पाई और मेरा उस शक्स के साथ ब्रेक अप हो गया रोहिन ने तब मुझे प्रपोस किया लेकिन मैंने उनसे कहा कि मुझे सिंगल रहना है लेकिन उन्होंने कहा कि हम एज़ फ्रेंड साथ में रह सकते हैं और फिर काफी कुछ हमारी बीच बदल गया हमें लेविन रिलेशन्शिप में रहकर आट साल हो गए हैं लेकिन हम मैरेज के बारे में डिसकस नहीं करते हैं जब मैंने रोहिन को डेट करना शुरू किया तो मैंने पहले ही कह दिया था कि अगर तुम शादी की बात करोगे तो मैं उसे दिन भाग जाऊंगी मुझे मैरेज का स्टैंप अभी नहीं चाहिए मेरी ममे को पता है कि मुझे शादी नहीं करनी है इसलिए वो मुझे कुछ शादी के बारे में नहीं बोलती आपको बता दे कि प्रतिग्या सीजन टू में आलिका हमें केसर के किरदार में नजर आ रही है क्या कहना है आपका इस खबर पर बताईए हमें comment section में and also do like, follow and subscribe to Telemasala on Facebook, Instagram and YouTube.